हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो काफ़ी अच्छी लंबाई में यहाँ पर इनकी फिंगर्स नज़र आ रही हैं। और अगर फिंगर्स की थिकनेस को देखा जाए तो बेस फैलेंजेस से इनकी फिंगर्स काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं। इस एरिया से आप देख सकते हैं फिंगर्स का थिक होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना काफ़ी अच्छा रहने वाला है। अगर हम लंबाई की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी मिडल फिंगर यानी शनि की फिंगर बहुत अच्छी लेंथ में है, जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति काफ़ी मेहनती नेचर के होते हैं, डिसिप्लिन्ड होते हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे यह इनकी इंडेक्स फिंगर है, काफ़ी थिक फिंगर है और काफ़ी अच्छी लंबाई में है, जिस वजह से नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी रहती हैं। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल नेचर के होते हैं, काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं, जिनकी यह फिंगर अच्छी थिकनेस में हो, अच्छी लंबाई में हो और समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान पाने में कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी सूर्य फिंगर लेंथ में काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। सूर्य फिंगर इनके बृहस्पति फिंगर के लगभग इक्वल होती हुई और इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफ़ी अच्छा रहेगा। ऐसे व्यक्ति के भीतर काफ़ी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहती हैं और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से समाज में एक अच्छी पहचान बनाने में, बना पाने में ऐसे व्यक्ति कामयाब हो जाते हैं। मरकरी फिंगर की बात की जाए तो हल्का सा झुकाव अंदर की तरफ, इवन इनकी सूर्य फिंगर का भी हल्का सा झुकाव आपको अंदर की तरफ होता हुआ नजर आएगा। जब सभी फिंगर्स का झुकाव इस मिडिल फिंगर की तरफ हो रहा हो तो नेटिव के भीतर थोड़ी वैराग्य की भावना रहने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। ओवरऑल इनकी मरकरी फिंगर को अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी मरकरी फिंगर नजर आ रही है।
और इस फिंगर की जो लेंथ है सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के लगभग करीब पहुँचती हुई आपको नजर आएगी, जिसकी वजह से नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहते हैं। ऐसे व्यक्ति की कैलकुलेशंस करने की जो कैपेबिलिटी है वो भी काफी स्ट्रांग रहती है। और ऐसे नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन काफी अच्छा होता है। ऐसे व्यक्ति अगर बिजनेस के जरिए धन कमाना चाहें तो काफी अच्छी इनकम जनरेट कर सकते हैं। बात करते हैं इनकी फिंगर्स के बीच में बनने वाले गैप्स के बारे में। यहाँ पर आप देखेंगे इनकी फिंगर्स आपस में बिल्कुल सटी हुई नजर आएंगी आपको, बीच में बिल्कुल भी गैप्स इन एरियाज में आपको नजर नहीं आएंगे। इस तरह की फिंगर्स का होना नेटिव की काफी अच्छी मनी मैनेजमेंट को शो करता है। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं और धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इन चीजों को भली भांति सीख जाते हैं और अपनी इसी खूबी की वजह से काफी अच्छी मनी एक्युमुलेशन करने में जीवन में कामयाब रहते हैं। फिंगर्स के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं भी मौजूद हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं आपको इनकी सभी फिंगर्स के लोअर फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को मिलनसार स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। चलिए आगे चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की एक रेखा बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं इनका सूर्य पर्वत, शनि पर्वत और इनका गुरु पर्वत तीनों ही काफी हाई सेट नजर आ रहे हैं। मरकरी यहां से हल्का सा लो सेट होता हुआ, मरकरी माउंट का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रह सकती है, लेकिन ओवरऑल यहां पर इनका मरकरी माउंट बिल्कुल भी वीक नजर नहीं आ रहा, क्योंकि आप देखेंगे यह माउंट आपको बहुत अच्छे से उठा हुआ नजर आएगा। उभरा हुआ मरकरी माउंट होना यह दर्शाता है कि नेटिव का जो बिजनेस एक्यूमेन है बहुत अच्छा रहेगा। ऐसे नेटिव की कैलकुलेशंस बहुत बढ़िया रहती हैं और पूर्व अनुमान लगाने की क्षमता भी काफी स्ट्रांग रहती है। इस माउंट के ऊपर कुछ खड़ी रेखाएं आप देख पाएंगे, थोड़ा क्लोजअप में आपको दिखाना चाहूंगा। कुछ खड़ी रेखाएं बुध पर्वत के ऊपर अगर मौजूद हों तो नेटिव को काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज देती हैं। इन रेखाओं की मैं बात कर रहा हूं जो आपको इस तरह की रेखाएं यहाँ पर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाएं होने से नेटिव के भीतर काफी अच्छी हीलिंग क्वालिटीज आ जाती हैं। ऐसे व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की काबिलियत रखते हैं। कुछ रेखाएं आपको इनके बुध पर्वत की तरफ बढ़ती हुई नजर आएंगी, जैसे इस रेखा की अगर हम बात करें या यहां से कुछ रेखाएं थोड़ी ओवरलैपिंग के साथ ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं।
इस तरह की रेखाओं को मरकरी लाइंस कहा जाता है और ऐसी रेखाएँ होना नेटिव को स्ट्रॉन्ग बिज़नेस एक्यूमेन देती हैं। काफ़ी अच्छी बिज़नेस सेंस ऐसे व्यक्ति की हो सकती है। लेकिन इन रेखाओं के बीच में ओवरलैपिंग्स होना, ब्रेक्स होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की डाइजेस्टिव सिस्टम में से संबंधित कुछ दिक्कतें ऐसे व्यक्ति को परेशानी दे सकती हैं। अगर हम बात करें इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य माउंट काफी अच्छा और उभरा हुआ नजर आ रहा है, लेकिन लंबी सूर्य रेखा का यहाँ पर अभाव है। आपको बताना चाहूँगा सूर्य रेखा हम कौन सी रेखा को कहते हैं। जिस तरह से आपको इनके हाथ में शनि रेखा नजर आ रही होगी, जिसको हम भाग्य रेखा भी कहते हैं, यह रेखा नीचे से ऊपर की तरफ चलती है, इसको शनि रेखा कहते हैं। अगर ऐसी ही कोई रेखा यहाँ से निकलकर इस पर्वत की तरफ, यह जो मैंने अभी सर्कल किया है सूर्य पर्वत, अगर इस तरफ आ जाए तो इसको हम सूर्य रेखा कहते हैं। ऐसी रेखा का यहाँ पर हमें अभाव नजर आ रहा है। सूर्य पर्वत अच्छा हो तो नेटिव की क्रिएटिविटी का लेवल काफी अच्छा रहता है, लेकिन अगर साथ में सूर्य रेखा भी मौजूद हो तो यह व्यक्ति को पॉलिटिक्स के फील्ड में या किसी आर्टिस्टिक फील्ड की तरफ ले जाती है। लेकिन ऐसी रेखा का अभाव होने से नेटिव को इस तरह के फील्ड में जाने में दिक्कतें आ सकती हैं। ओवरऑल एक अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में ये कामयाब रहेंगे, क्योंकि इनकी सूर्य फिंगर और सूर्य पर्वत काफी अच्छे नजर आ रहे हैं। शनि पर्वत की बात की जाए तो यह जो एरिया है शनि का एरिया कहलाता है। यहाँ पर शनि पर्वत और शनि रेखा बहुत अच्छी नजर आ रही है, जिसकी वजह से नेटिव काफी अच्छा धन कमाने में और काफी अच्छी मनी एक्युमुलेट करने में कामयाब रहता है। यहाँ पर इस रेखा में लास्ट में चलकर कुछ वीकनेस भी नजर आ रही है। आप देख सकते हैं इनकी जो भाग्य रेखा है बीच में आ, कुछ जगह से कटती हुई, जैसे इस एरिया से आपको कटती नजर आएगी, और इस एरिया के बाद यह रेखा थोड़ी सी वीकनेस शो कर रही है। यहाँ से कुछ और रेखाएँ इसके पैरेलल चलती हुई और इस तरह की ओवरलैपिंग्स इस एरिया में आपको बनती हुई नजर आएँगी। इस तरह की ओवरलैपिंग्स का होना इंडिकेट करता है कि लेटर एज में चलकर कुछ फाइनेंशियल अप्स एंड डाउन्स का सामना भी इनको करना पड़ सकता है, और इस रेखा का बीच में से कटना लाइफ में अप्स एंड डाउन्स दिखलाता है। लेकिन इस रेखा का अच्छे से हाथ में बनना और सीधा शनि पर्वत तक पहुँचना यह भी इंश्योर करता है कि ऐसा व्यक्ति जीवन में काफी अच्छी तरक्की जरूर कर पाएगा। बात करते हैं इनके गुरु पर्वत की, तो आप यहाँ पर देखेंगे गुरु पर्वत का जो एरिया है काफी उठा हुआ है। गुरु पर्वत के ऊपर प्रोग्रेस लाइंस बिल्कुल क्लियरली नजर आ रही हैं। आप देख सकते हैं यह जो एरिया है बृहस्पति का एरिया कहलाता है, और इस माउंट के ऊपर आपको कुछ इस तरह की रेखाएँ जो नीचे से ऊपर की तरफ चल रही हैं, ऐसी रेखाएँ नजर आएँगी। इन रेखाओं का इस माउंट के ऊपर होना बहुत ही लकी माना जाता है। ऐसी रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है, और ऐसी प्रोग्रेस लाइंस जितनी स्ट्रांग हो उतनी ज्यादा तरक्की व्यक्ति अपने जीवन में करता है। तो लाइफ में बहुत अच्छी तरक्की रहने की संभावनाएँ इनकी यह प्रोग्रेस लाइंस इंडिकेट कर रही हैं। कुछ ऐसी ही और प्रोग्रेस लाइंस आपको इनकी लाइफ लाइन के ज़रिए भी नज़र आएँगी। बहुत ही बारीक और छोटी-छोटी ब्रांचेस जिनको हम ऑफशूट्स भी कहते हैं, वो आपको इस एरिया पर कुछ इस तरह से नजर आएँगे, जो मिडिल एज में चलकर काफी अच्छी तरक्की दिलवाने में कामयाब इनको बनाएँगे। बात करते हैं इनकी लाइंस की, तो आप यहाँ पर देखेंगे इनकी हथेली में इनकी जो हस्त, जो हार्ट लाइन है और जो माइंड लाइन है, दोनों एक ही नजर आ रही हैं। इस तरह की फॉर्मेशन को हम सिमियन रेखा कहते हैं। यह एक सीधी लाइन आप देख पाएँगे। इस तरह की सीधी लाइन का होना नेटिव को थोड़ा जिद्दी स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल होते हैं और जिस काम को करने की ठान लेते हैं उसको कर कर ही दम लेते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव यह सिमियन रेखा देती है। जिन लोगों के हाथ में यह सिमियन लाइन होती है, ऐसे व्यक्ति मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड में बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं, लेकिन परिवार के मामले में कई बार इन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अपनी मैरिड लाइफ में इन्हें दिक्कतों दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, क्योंकि यह रेखा जब हार्ट लाइन के रूप में नजर आए तो यह रेखा कुछ इस तरह से ऊपर की तरफ मुड़ती हुई नजर आएगी आपको, और माइंड लाइन कुछ इस तरह से चलती हुई। जब ये दो रेखाएँ होती हैं तो नेटिव अपने दिल और दिमाग से प्रॉपरली काम लेता है, लेकिन जब यह दोनों रेखाएँ एक ही बन जाती हैं तो ऐसा व्यक्ति अपने दिमाग से ज्यादा काम लेता है, इमोशंस कम हो जाते हैं, जिस वजह से जो फैमिली लाइफ का और प्रोफेशनल लाइफ का बैलेंस है वो कई बार बिगड़ जाता है। तो ऐसे व्यक्ति को काफी केयरफुल रहना चाहिए अपने रिलेशनशिप्स को लेकर, क्योंकि इस तरह की रेखा होने से कई बार रिलेशनशिप्स में दिक्कतें आने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं। ओवरऑल माइंड काफी शार्प रहेगा और इनकी जो हेल्थ है, हार्ट की हेल्थ और माइंड की हेल्थ भी अच्छी रहेगी, क्योंकि उसमें यहाँ पर कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो काफी अच्छी और लंबी लाइफ की लाइन आप यहाँ पर देख पाएँगे। यह जो रेखा है लाइफ लाइन कहलाती है और कुछ इस तरह से लास्ट में चलकर एक फोर्क बनाती हुई नजर आएगी। इस तरह का फोर्क बनने से नेटिव को लंबी दूरी की यात्राएँ करने का मौका मिलता है। यह चिन्ह अगर केतु पर्वत के ऊपर कंप्लीटली बनता है तो व्यक्ति को जीवन में सडन वेल्थ गेन्स भी होते हैं, इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएँ इस तरह का चिन्ह देता है। और एक लंबी लाइफ लाइन होने की वजह से नेटिव की एज लंबी रहती है और हेल्थ भी अच्छी रहती है। लगभग 80 के आसपास की एज रहने की संभावनाएँ रहेंगी। और अगर हम शुक्र पर्वत की बात करें तो यह एरिया आप देखेंगे काफी उभरा हुआ, इस वजह से थोड़ा खर्चीला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का हो सकता है और हर तरह की सुख सुविधाएँ और लग्जरीज को ऐसा व्यक्ति इंजॉय करता है।
यहाँ पर ऐसी बारीक रेखाओं का होना रिलेशनशिप्स के लिए अच्छा नहीं माना जाता। मैरिड लाइफ में दिक्कतें आने की संभावना इस तरह की रेखाओं की वजह से रह सकती हैं। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की तो यह एरिया आपको बिल्कुल क्लियर नजर आएगा, इस वजह से मेंटल स्टेबिलिटी ऐसे व्यक्ति की अच्छी रहती है। लेकिन कुछ हल्की बारीक रेखाएं इस एरिया में आप देख पाएंगे जिनकी वजह से थोड़ी एंग्जाइटी टाइम टू टाइम इनको परेशानी दे सकती है, लेकिन कोई मेजर प्रॉब्लम यहाँ पर इनका चंद्र पर्वत नहीं दर्शा रहा। अगर हम इनके मंगल की बात करें तो मंगल का एरिया काफी स्ट्रांग है और सीधा हृदय रेखा का यहाँ तक पहुंच जाना नेटिव को मांगलिक भी बनाता है। अग्रेशन इनके भीतर थोड़ा अधिक रहने की संभावनाएं इस तरह का उभरा हुआ मार्स माउंट होने की वजह से रहेंगी। उभरा हुआ मंगल होने की वजह से नेटिव प्रॉपर्टी के मामले में लकी रहता है ऐसा व्यक्ति, अपने जीवन में काफी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।